किसी सहर में एक बहुत बड़ी कंपनी का एक मालिक रहता था उस मालिक के घर में तीन नोकर काम करते थे एक सफाई वाला, दूसरा खाना बनाने वाला और तीसरा घर का चौकीदार दीवाली के दिन मालिक ने तीनो नोकरों को बोनस के साथ कुछ गिफ्ट भी दिये अगले दिन तीनो नोकर काम पर आकर अपना अपना काम करने लगते हैं सोबे नो बजे वे तीनो नोकर अपने मालिक को अपने कमरे में मरा हुआ पाते हैं फिर तैकीकात के लिए डेटेक्टिव बीरवल को बलाए जाता है फिर डेटेक्टिव बीरवल तीनों से पूछ ताज करते हैं खाना बनाने वाला कहता है मैं मालिक को चाय देने के बार नास्ता बनाने के लिए चला गया था सफाई वाला कहता है मैं दूसरे कमरों की सफाई कर रहा था फिर तीसरा नौका चौकिदार होता है चौकिता बोलता है मालिक के कहने पर मैं दुकान से न्यूस पेपर लेने गया हुआ था डेटक्टिव बीरवल समझ जाते हैं कि खूनी कौन है क्या आप बता सकते हैं सवाल का जवाब हमें कमेंट करके बताइए तो अब सुनिए सवाल का जवाब डेटक्टिव बीरवल कहते हैं खूनी चौकिदार है क्योंकि कल दीवाली का दिन था यानि कल पूरे देश में छुट्टी थी दीपावली के दिन कोई पेपर नहीं छापा जाता है तो तुम कौन से न्यूस पेपर लेने गए हुए थे हार मान का चौकिदार मान लेता है कि खून उसी ने किया हुआ था